तो फाइनली आज raw के ऊपर Brock Lesnar ने एक्सेप्ट कर लिया Cody Rhodes का challenge for summer slam and और भी काफी कुछ था शो पे, सब कुछ डिस्कस करेंगे इस वीडियो में, तो वीडियो करते हैं शुरू। सबसे पहले जो शो की स्टार्टिंग है वो हमको Cody Rhodes के साथ देखने को मिलती है, जो बस Brock Lesnar के आंसर के लिए आए होते हैं वहां। एंड wwe ने पहले से एडवर्टाइज भी कर रखा था कि Brock Lesnar आंसर करने वाले हैं Cody Rhodes के चैलेंज को। तो Cody Rhodes वही सब बातें करने आते हैं आज शो पे। एंड आज शो भी उनके होम टाउन में था, तो क्राउड भी काफी ज्यादा सपोर्टिंग था Cody Rhodes को लेके, और उनकी मदर भी आज आई हुई थी शो पे। खैर वो बिना टाइम वेस्ट के सीधा Brock Lesnar पे आते हैं एंड वो बोलते हैं कि Brock Lesnar को बस आके आज मेरा चैलेंज एक्सेप्ट करना, और वो उस चीज के बिना रिंग से जाएंगे नहीं, फिर चाहे Brock Lesnar को कितनी भी देर हो जाए, चाहे वो दस बजे आए चाहे ग्यारह बजे आए, मैं वेट करूंगा, रिंग से जाऊंगा नहीं जब तक Brock Lesnar मेरा चैलेंज एक्सेप्ट नहीं कर लेते आज। फिर वो कॉल आउट करते हैं Brock Lesnar को, पर Brock आते नहीं है। फिर वो दोबारा कॉल आउट करते हैं Brock Lesnar को, तब भी Brock Lesnar नहीं आते। ऐसे दो तीन बार कॉल आउट करने के बाद Brock Lesnar का थीम सॉन्ग प्ले होता है, तो Cody Rhodes ऐसे एकदम से तैयार हो जाते हैं कि Brock Lesnar आने वाले हैं, but Brock Lesnar theme song play होने के बाद भी नहीं आते। फिर जैसे ही कोडी कुछ बोलने वाले होते हैं, अगेन Brock Lesnar का थीम सॉन्ग प्ले होता है एंड फिर से Cody Rhodes एकदम ऐसे रेडी हो जाते हैं कि हाँ चलो अब तो Brock Lesnar आने वाले हैं, पर again Brock Lesnar theme song play होने के बाद भी नहीं आते। एंड इससे परेशान होकर Cody Rhodes थोड़ी बातें बोलते हैं Brock Lesnar के बारे में और अपने बारे में, अपने रिलेशन की बात भी करते हैं कि कैसा उनके Brock Lesnar के साथ रिलेशन रहा है अभी तक। ये सब बातें बोल के वो बैक स्टेज चले जाते हैं, पर तभी एक चेयर आती है बैक स्टेज से उड़ती हुई। फिर Brock Lesnar Cody Rhodes को चेयर शॉट लगाते हुए रिंग में लेके आते हैं। फिर वो Cody Rhodes को उनकी मदर के सामने एक एफ फाइव लगाते हैं और किमोरो लॉक लगा देते हैं, जिससे कोडी की हालत बिल्कुल खराब सी हो जाती है, बट बंदा हार नहीं मानता यार, वो फिर से खड़े होने की ट्राई करते हैं, बट Brock इस बार रिंग में ले जाकर Cody Rhodes के उसी हाथ पे किमोरा लॉक लगा देते हैं जो उन्होंने पहले इंजर्ड किया था। और इसके बाद Brock बिना माइक के बड़े गुस्से में Cody Rhodes का चैलेंज एक्सेप्ट कर लेते हैं। अब उनके पास माइक तो नहीं था, बट फिर भी क्लियरली सुना जा सकता था कि Brock Lesnar क्या बोल रहे हैं। एंड इसी के साथ ही इन दोनों का मैच हो जाता है ऑफिशियल समर स्लैम के लिए। इसके बाद गाइस शो पे मैच होता है गुंथर वर्सेस मैट रिडल। अब सच्ची बताऊं तो ये मैच बस गुंथर की हाइप बढ़ाने के लिए wwe ने बुक किया होता है, जहां उन्होंने गुंथर को ही स्ट्रॉन्ग दिखाया क्योंकि उनका मैच होने वाला है ड्रू मैकेंटायर के साथ। एंड इस मैच की बात करें तो इस मैच में बिना किसी डाउट के गुंथर जीत जाते हैं, पर इसके बाद गुंथर एक ऐसी चीज करते हैं जो नॉर्मली गुंथर कभी करते नहीं है। वो अपनी चैंपियनशिप लेते हैं और एक माइक लेके अनाउंसर्स टेबल पे चढ़ जाते हैं। फिर वो एक प्रोमो कट करते हैं जिसमें वो अपनी चैंपियनशिप की बातें करते हैं और ये भी बोलते हैं कि उनको फर्क नहीं पड़ता ड्रू मैकेंटायर से, वो उनके जैसे कितनों को हरा चुके हैं और वो ड्रू मैकेंटायर को भी हरा ही देंगे। तो देखा जाए तो ये प्रोमो बस गुंथर और ड्रू मैकेंटायर के मैच को और ज्यादा पुश करने के लिए था, बट ये अच्छी बात है कि हमको गुंथर जैसे रेसलर की साइड से ऐसा कुछ देखने को मिल रहा है जो ज्यादातर बस मैच रेसल करने के लिए जाने जाते हैं। इसके बाद गाइस शो पे आते हैं दी जजमेंट डे, जिसके सारे मेंबर रिंग में आते हैं। एंड देखकर तो ऐसा लग रहा होता है कि जैसे finn balor और डेमियन प्रीस्ट के बीच चीजें सही हो गई हैं, बट अभी ऐसा कुछ है नहीं। खैर फिलहाल रिया रिप्ली से बातचीत शुरू होती है। वो बोलती है कि हम लोग पहले से भी और ज्यादा स्ट्रांग हो गए हैं साथ में। फिर वो एक एक करके पूरे जजमेंट डे की तारीफ करने लगती है जैसे वो हमेशा ही करती हैं, पर फिर उनको इंटरप्ट करते हैं हमारे tag team champions Kevin Owens and Sami Zayn, जहां सैमी ज़ेन बड़ा फनी सा शॉट लेते हैं डोमिनिक मिस्टीरियो के ऊपर। वो बोलते हैं कि क्या तुम सबने डोमिनिक को माइक पे सुनने के लिए पैसे खर्च किए हैं टिकट में, जिसपे क्राउड काफी बुरी तरह से बू करने लगता है डोमिनिक मिस्टीरियो को। इसके बाद डेमियन प्रीस्ट बीच में आके चैलेंज करते हैं सैमी ज़ेन को और केविन ओवेंस को टैग टीम टाइटल्स के लिए, जिसपे सेमी ज़ेन केविन ओवेंस से पूछते हैं कि उनका क्या कहना है इस चीज के ऊपर, और केविन ओवेंस काफी देर से चुपचाप भी खड़े हुए होते हैं, तो एकदम से वो अपने फ्रस्ट्रेशन वाले फेस के साथ बोलना शुरू करते हैं, जो देखकर काफी फनी भी लग रहा था। और इन लोगों की बातचीत के बाद ये मैच हो जाता है ऑफिशियल। इसके बाद guys women's tag team titles के लिए मैच होता है Chelsea Green and Sonya Deville versus Liv Morgan and Raquel Rodriguez. अब ये मैच देखने के लिए मैं तो बिल्कुल भी इंटरेस्टेड नहीं था, बट इस मैच की एंडिंग हो जाती है काफी शॉकिंग, जब Chelsea Green and Sonya Deville जीत जाती है और बन जाती है हमारी new women's tag team champion. अब एक बात समझ नहीं आ रही कि wwe करना क्या चाहती है, उन्होंने एक मंथ के अंदर तीन बार टाइटल चेंज करवा दिया और अभी तो पता नहीं आगे जाके हमको कितनी बार टाइटल चेंज देखने को मिलेंगे। खैर इसके बाद हमको Seth Rollins का एक बैक स्टेज इंटरव्यू देखने को मिलता है, जहां उनसे finn balor के बारे में कुछ सवाल पूछे जाते हैं, पर इससे पहले Seth Rollins इस पे ज्यादा कुछ बोलते finn balor वहां आ जाते हैं और इन दोनों के बीच कुछ बातें भी होती हैं, कुछ पास्ट को लेके, कुछ अभी को लेके और कुछ समर स्लैम को लेके। बट एक पॉइंट पे Seth Rollins जब उठ के जाने लगते हैं तो finn balor पीछे से अटैक कर देते हैं यार उन पे, जो कि अब उनका हर बार का हो गया है। खैर इसमें हमको ज्यादा कुछ तो देखने को नहीं मिलता, ये प्रोमो यहीं कट हो जाता है। पर फिर इसके बाद शो पे वाइकिंग रूल्स मैच होता है, जो कि अल्फा अकेडमी और वाइकिंग रेडर्स के बीच होता है, जो कि देखा जाए तो हमको ऑलमोस्ट हर रो के एपिसोड पे दिखाया जा रहा है। पर ये वाइकिंग रूल्स वाला मैच क्या होने वाला है इसका किसी को कुछ आइडिया नहीं था। बट यार आज इन दोनों टीम का जो मैच हुआ ना वो सच्ची बहुत ज्यादा कमाल का था। एक तो wwe ने रिंग साइड को इतना इंटरेस्टिंग बना रखा था कि देखकर ही काफी सही फील आ रही थी, एंड रिंग में टेबल भी हमको देखने को मिली जो काफी सही लग रही थी देखने में। और इस मैच की बात करें तो एक जबरदस्त मैच आप इसको बोल सकते हो, जिससे मैं तो बहुत ज्यादा खुश था। एंड इस मैच के विनर की बात करें तो डबल पावर बॉम्ब लगाने के बाद वाइकिंग रेडर्स जीत जाते हैं ये मैच। इसके बाद नेक्स्ट मैच होता है Nikki Cross versus Shayna Baszler, जिसमें सबको क्लियरली पता था कि शेना बेजलर जीतने वाली है एंड होता भी वही है, शेना बेजलर जीत जाती है ये मैच। बट मैच खत्म होने के बाद क्राउड में रोंडा राउजी दिखती है, जिनको देखकर पुरानी वाली रोंडा राउजी वाली फील आ रही थी बिल्कुल। उन्होंने अपनी लेदर जैकेट भी पहन रखी थी जैसे वो पहले पहना करती थी, तो पर्सनली उनको ऐसे देखकर मुझे तो काफी अच्छा लगा। खैर वो क्राउड से खड़े होकर चैलेंज करते हैं शेना बेजलर को समर स्लैम में मैच के लिए and WWE hand to hand इनका मैच ऑफिशियल कर देती है समर स्लैम के लिए। इसके बाद गाइस मिज टीवी का सेगमेंट होता है जहां गेस्ट होती है बेकी लिंच, जहां शुरू में तो सब सही होता है बट फिर मिज कुछ उनके हारे हुए मैचेस के बारे में बात कर देते हैं, जिसपे बेकी लिंच इतना ज्यादा गुस्सा हो जाते हैं कि पहले तो वो दोनों चेयर उठा के रिंग से बाहर फेंक देती हैं एंड फिर मिज पे चढ़ जाती है और उनसे ट्रिश स्ट्रेटस और जोई स्टार्क को बुलाने के लिए बोलती हैं। फिर ट्रिश स्ट्रेटस और जोई स्टार्क आती है, उनके बीच काफी कहासुनी होती है एंड एक मोमेंट पे बेकी लिंच ट्रिस का मास्क उतार लेती है ऐसे खींच के बिल्कुल, जिसपे ट्रिस थोड़ा डर भी जाती है कि कहीं बेकी लिंच उनकी ब्रोकन नोज पे फिर से ना मार दें। फिर इनके बीच थोड़ी हाथापाई भी होती है बट एंड में बेकी लिंच ही बाहर पड़ती है जोई स्टार्क और ट्रिश स्ट्रेटस पे। इसके बाद मैच होता है ब्रॉन्सन रीड वर्सेस शिंसुके नाकामुरा। अब मैच अच्छा खासा चल रहा होता है बट सडनली पता नहीं क्यों टमासो चैम्पा इंटरप्ट कर देते हैं मैच में, जिसकी वजह से ब्रॉन्सन रीड जीत जाते हैं ये मैच। फिर चैम्पा नाकामुरा को कुछ एक्सप्लेन करने लगते हैं बट नाकामुरा इतने भड़के हुए होते हैं चैम्पा पे कि उनके ऊपर अटैक कर देते हैं। तो इससे आइडिया लगाया जा सकता है कि शायद हमको नेक्स्ट रॉ के एपिसोड पे इन दोनों का मैच देखने को मिल सकता है। फिलहाल इसके बाद आता है हमारा main event of the show, Kevin Owens and Sami Zayn versus Damian Priest and Dominik Mysterio for the tag team titles, जहां रिया रिप्ले भी होते हैं रिंग साइड पे। और ये मैच भी काफी अच्छा था, काफी कुछ चीजें हमको देखने को मिली, जैसे एक पॉइंट पे रिया रिप्ले ने केविन ओवेंस को उठा के स्टील स्टेयर्स पे पटक दिया था। अब केविन ओवेंस इतने भारी बंदे हैं बट फिर भी रिया रिप्ले ने उनको उठा लिया था, तो ये काफी अच्छा मोमेंट था। या Seth Rollins का finn balor पे अटैक कर देना एंड एक पॉइंट पे ऐसा भी लगा था कि शायद आज हमको न्यू चैंपियंस देखने को मिलेंगे, बट जैसे तैसे करके इस मैच में जीत कर रिटेन कर लेते हैं अपनी championship Sami Zayn and Kevin Owens, और फिर ये शो जाता है यहीं पे खत्म, जो कि एक डिसेंट शो कह सकते हो आप wwe की तरफ से। बाकी अब समर स्लैम पास आ रहा है तो और भी हमको अच्छे अच्छे शोज देखने को मिलेंगे। फिलहाल ये वीडियो करते हैं यहीं खत्म, और अगर वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मैं मिलता हूं आपसे न्यू वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।